आपका हार्दिक स्वागत है आज हम भारत की राजधानी दिल्ली के अंदर जहां जंतर मंतर पर लाखों करोड़ों लोग यहां आते हैं अपनी मुरादों को लेकर और यहां पर अपनी मांग को लेकर धन्ना दिल्ली को पर पर दरशन करते हैं उसी सम्माद में यहां डिल्ली की आज़ा वरकर अपनी मांग को लेकर दिल्ली के अंदर आई हैं इस से पहले आंगा-वारी वरकरों ने भी इसी तरीचले देने तरीके दृणा पर दर्शन दिया था हूट दिल्ली सरकार उनके सामने जुकने का काम किया उसी परकार से ये अपनी मांगों को लेकर यहां जंतर मंतर आई हैं आई हैं इनसे हम जानकारी लेते हैं कि इनकी मांगे क्या हैं कि इन मांगों को लेकर यहां आई हैं और सवास्त मिसन की आम सबसे पहली कड़ी माना गया है, ये तो सरकार भी मानती है, कि आशा सवास्त मिसन की पहली कड़ी है, मगर ये पहली कड़ी इतनी कमजोर है, कि इसी की तरफ ध्यान नहीं दिया जा रहा है, हमें मात्र पंद्रा सो रुपिये मासिक दिया जाता है, जो क कोर एक्टिविटी के तोर से बोला जाता है, हमारी कोई सेलरी नहीं है, कोई और पैसा नहीं है, जितना हम काम करते हैं, उसी का हमारे को इंसेंटिव दिया जाता है, मगर इंसेंटिव पे भी हमारे लिए इतनी सरते रखी गई हैं, कि वो हमारी सरते कंप्लीट नहीं हो पाती कि इंसेंटिव यह है कि जैसे डिलीवरी होती है तो हम नो महिने तक उस प्रेग्नेंट लेडीज का हम देखते हैं उसकी केर करते हैं मगर अगर अगर उसका होस्पिटल में डिलीवरी हुई तो हमें उसके 200 रुपीज मिलेंगे वह भी अगर वह हमें चुटी के डिशार्ज पेपर की फोटो कोपी देती है तो नहीं तो वो भी नहीं मिलेगी और अगर घर में डिलिवरी हो जाती है तो उसका हमें कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा यह है अगर कोई बच्चे नो महिने का हुआ है अगर उसका हम पूरा नो महिने का टीका करण करवाते हैं तो हम 125 रुप है कि हम क्या क्या सर्थ पूरी करें उन्होंने पॉइंट की बेस पे रखा है कि आप इतना काम करो आपको इतना पैसा मिलेगा पर उसमें सर्थे भी रखी हुई है अगर यह चीज नहीं हुई तो पैसे कट जाएंगे कहने को वह कहरें कि पंद्रा सुर्प्य आपको हम दे रह